नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 2 जनवरी, दिन मंगलवार। खबरों के बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar Board Intermediate वार्षिक परीक्षा 2025 के लिए Registration date बढ़ी। अब नए साल से अपराध पर नकेल कसने के लिए पुलिस अपना रही है नीति। जमीन से संबंधित सभी सुविधाएं एक ही वेबसाइट पर पाएं। मनोज वाजपेयी के सिक्स पैक को देखकर अनुराग कश्यप का बयान। साउथ अफ्रीका के खिलाफ दूसरे टेस्ट से पहले केपटाउन पहुंची टीम इंडिया। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक के 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Chhattisgarh Police में constable के 6000 पदों पर निकली भर्ती। सीजी पुलिस मुख्यालय की तरफ से Chhattisgarh Police में constable के 6000 पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वह लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह official website C G police dot G O V dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख 15 फरवरी 2024 तक निर्धारित की गई है। वहीं अगर इसके लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो इसके वैकेंसी में पांचवी, आठवीं और दसवीं पास को आवेदन करने का मौका दिया गया है। नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में नक्सल पीड़ित परिवार तथा राहत शिविरों में निवास करने वाले पांचवी कक्षा पास उम्मीदवार भी इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा अनुसूचित जनजाति के आठवीं पास युवा इसमें आवेदन कर सकते हैं। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी किए गए नोटिफिकेशन को जरूर देख लें। Bihar Board Intermediate वार्षिक परीक्षा 2025 के लिए Registration date बढ़ी। अगर आप भी उन विद्यार्थियों में से हैं जो Bihar Board Intermediate वार्षिक परीक्षा 2025 में शामिल होने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 2025 के लिए राज्य के शिक्षण संस्थानों में ग्यारहवीं कक्षा में पढ़ रहे विद्यार्थियों के ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हेतु अंतिम तिथि को बढ़ा दिया गया है। ऐसे में अब छात्र अपना रजिस्ट्रेशन 13 जनवरी 2024 तक कर सकते हैं। इस बारे में बोर्ड की ओर से जारी की गई सूचना के अनुसार सत्र 2023-25 में मान्यता प्राप्त शिक्षण संस्थानों में इंटरमीडिएट में नामांकित नियमित कोटि के विद्यार्थी के लिए एवं स्वतंत्र कोटि के विद्यार्थियों के लिए सूचीकरण अनुमति आवेदन भरे जाने एवं शुल्क जमा करने के लिए समय 13 जनवरी 2024 तक बढ़ाया गया है। ऐसे में बिहार बोर्ड से मान्यता प्राप्त संस्थानों के प्रधान अपनी संस्थान के ग्यारहवीं कक्षा के विद्यार्थियों के online registration form website senior secondary dot Bihar board online dot com के माध्यम से 13 जनवरी 2024 तक भर सकते हैं। इस कार्य को करने में अगर किसी प्रकार की परेशानी होती है तो हेल्पलाइन नंबर शून्य छह एक दो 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 तीन शून्य शून्य तीन नौ पर संपर्क किया जा सकता है। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे विश्व शांति स्तूप के बारे में। विश्व शांति स्तूप 400 मीटर ऊंची रत्नागिरी पहाड़ी पर स्थित है। यह सफेद रंग का एक विशाल स्तूप है। बुद्ध की प्रतिमाएं चारों दिशाओं में स्तूप पर आरूढ़ हैं। इसमें से एक छोटी जापानी बौद्ध मंदिर भी है जिसके अंदर एक बड़ा पार्क है। स्तूप के पास एक मंदिर है जहां विश्व शांति के लिए प्रार्थनाएं की जाती हैं। प्रारंभिक शिवालय का निर्माण उन्नीस सौ उनहत्तर में पूरा हो गया था। उन्नीस सौ तिरानवे में होने वाली नई पहल के परिणामवश स्तूप का वर्तमान रूप में सामने आया। यह लगभग 80 शांति पैगोडाओं में से एक है जो कि नव बौद्ध संगठन निप्पॉन ज्ञान म्योहोजी द्वारा दुनिया भर में बनाए गए हैं। यह फूजी नीचू दात्सु का एक सपना था जो गांधी जी से प्रेरित थे।
जापान के परमाणु बमबारी को लेकर प्रतिक्रिया के रूप में राजगीर में रत्नागिरी हिल पर बनाया जा रहा पहला और अधिक प्रसिद्ध विश्व शांति स्तूप है। यहाँ से थोड़ी ही दूरी पर गुदकूट नामक स्थान भी है, जो बुद्ध का एक प्रिय स्थान था। इस स्थान की नैसर्गिक और प्राकृतिक सुंदरता इस जगह को बेहद खूबसूरत बनाती है। इस पहाड़ी की चोटी तक पहुंचने के लिए रोपवे से होकर आना पड़ता है, जो इस सफर को और भी रोमांचक बना देते हैं। अब नए साल से अपराध पर नकेल कसने के लिए पुलिस अपना रही ये नीति। बिहार में अपराध पर लगाम कसने के लिए प्रशासन कई कोशिशें कर रही है, लेकिन इस नए साल के अवसर पर Bihar Police अपराधियों पर लगाम लगाने के लिए नए तरीके से एक्शन मोड में अपने आने की तैयारी कर रही। अपराध की जड़ पर चोट करने के लिए मिशन सुरक्षा चलाए जा रहे हैं, लेकिन अब अपराधियों पर नकेल कसने के लिए ड्रोन पुलिस यूनिट स्थापित करने की तैयारी कर रही। इस मामले को लेकर Bihar Police मुख्यालय एडीजी जितेंद्र सिंह गंगवार द्वारा बताया गया कि अपराध की जड़ पर प्रहार करने के लिए पुलिस विशेष टीम और अभियान चलाने की तैयारी कर रही है। साथ ही मिशन सुरक्षा के पहले चरण में बिहार के दियारा 50 क्षेत्रों को चिन्हित कर एसटीएफ को नोडल पदाधिकारी बनाते हुए दियारा क्षेत्रों में पुलिस कैंप लगाने की व्यवस्था की गई है। इसके अलावा अवैध बालू खनन, शराब माफियाओं, पर्व त्योहार में उमड़ने वाले गंगा घाट के किनारे की भीड़ आदि पर ड्रोन के जरिए नजर रखे जाएंगे। नए साल में बिहार के ये दर्जन भर सड़क प्रोजेक्ट होंगे पूरे। नव वर्ष 2024 में बिहार के लिए काफी खास होने वाला है। दरअसल 2024 में उन परियोजनाओं को पूरा करने का प्रयास किया जाएगा जो पिछले साल 2023 में पूरे नहीं हो पाए थे। बता दें कि इन परियोजनाओं में नौ नई सड़क और गंगा नदी पर एक पुल सहित नेशनल हाईवे की कुल 10 परियोजनाएं शामिल हैं। मालूम हो कि यह प्रोजेक्ट पाँच सौ पचासी दशमलव सात पाँच किलोमीटर लंबाई का है, जिसे बनाने में करीब उन्नीस हजार सात सौ छप्पन करोड़ रुपए की लागत लगने वाली है। बता दें कि वर्ष 2024 में जिन परियोजनाओं को पूरा किया जाना है उनमें एनएच इकतीस पर बख्तियारपुर मोकामा चौवालीस दशमलव छह शून्य किलोमीटर लंबा फोरलेन सड़क, एनएच तीन सौ सत्ताईस अररिया गलगलिया सड़क, Kanhauli Ramnagar Patna ring road Patna Gaya Dobhi, NH एक सौ इकतीस ए फोरलेन नरेनपुर पूर्णिया का करीब छियालीस किलोमीटर लंबाई, एनएच तीस मोहनिया करीब इकसठ किलोमीटर लंबाई, एनएच सतहत्तर फोरलेन हाजीपुर muzaffarpur का करीब तिरसठ किलोमीटर लंबाई, बख्तियारपुर रजौली पैकेज तीन का करीब सैंतालीस किलोमीटर लंबाई, आरा मोहनिया पैकेज एक का करीब छप्पन किलोमीटर लंबाई, गंगा नदी पर सिमरिया ओटा सिक्स लेन पुल का करीब आठ दशमलव पाँच किलोमीटर लंबाई का सड़क शामिल है। वहीं इसके अलावा वर्ष 2024 में पूर्णिया में एयरपोर्ट का निर्माण कार्य भी शुरू किया जा सकता है। जमीन से संबंधित सभी सुविधाएं एक ही वेबसाइट पर पाएं। बिहार सरकार के राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के द्वारा बहुत जल्द ही राज्य में जमीन से संबंधित तमाम सुविधाएं एक ही वेबसाइट पर उपलब्ध कराने के लिए वेबसाइट को तैयार किया जाएगा। बता दें कि फिलहाल वेबसाइट तैयार करने का काम जारी है। वर्तमान में जमीन से संबंधित जितनी भी ऑनलाइन सुविधाएं मसलन दाखिल, खारिज, भू भूमापी, परिमार्जन, जमीन के नक्शा की डोर स्टेप डिलीवरी, सेवा जमाबंदी में आधार एवं मोबाइल नंबर जोड़ना, कृषि भूमि को वेबसाइट भूमि में बदलना समेत अन्य सभी सुविधाओं के लिए अलग अलग वेबसाइट मौजूद है।
ऐसे में अब बहुत जल्द ही इन सभी को एक ही स्थान पर एक वेबसाइट पर उपलब्ध करा दिया जाएगा। बता दें कि नई वेबसाइट का नए वर्ष के पहले महीने में यानी कि जनवरी महीने में ही शुरू हो जाने की संभावना जताई जा रही है। इस वेबसाइट के माध्यम से कोई व्यक्ति एक या एक से अधिक सुविधा के लिए एक साथ आवेदन कर सकते हैं। इसरो खोलेगा ब्लैक होल के रहस्य, लॉन्च किया एक्सपोसैट सैटेलाइट। बेटर थन यानी कि साल के पहले दिन भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के द्वारा एक सैटेलाइट लॉन्च कर इतिहास रचा गया है। बता दें कि सैटेलाइट का नाम एक्सपोसैट सैटेलाइट है, जिसे सुबह नौ बजकर दस मिनट पर श्रीहरिकोटा स्पेस सेंटर से लॉन्च किया गया था। मालूम हो कि भारत ऐसा करने वाला दुनिया का दूसरा देश बन गया है जिसकी सैटेलाइट ब्लैक होल के रहस्य का पता लगाएगी। दरअसल वेधशाला को एक्सपोसैट या एक्सरे पोलरीमीटर सैटेलाइट कहा जाता है, जो विशेष रूप से ब्लैक होल और न्यूट्रॉन सितारों के अध्ययन का काम करते हैं। बताया गया है कि एक्सरे फोटो और उसके पोलराइजेशन का इस्तेमाल करके एक्सपोसैट ब्लैक होल और न्यूट्रॉन सितारों के पास से रेडिएशन का अध्ययन करने में मदद करेंगे। इसमें एक्सरे इसमें एक्सरे में पॉलीमीटर इंस्ट्रूमेंट और एक्सरे स्पेक्ट्रोस्कोपी और टाइमिंग नामक दो पेलोड हैं। मालूम हो कि इस सैटेलाइट को बनाने में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के द्वारा लगभग 250 करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं, जबकि इसी तरह के मिशन को पूरा करने के लिए साल 2021 में नासा के द्वारा 188 मिलियन डॉलर खर्च किए गए थे। अब हेलीकॉप्टर से आनंद ले राजगीर गया और बोधगया के पर्यटन स्थल बिहार सरकार के सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के द्वारा आईपीआरडी के तहत एक पोस्ट शेयर कर यह जानकारी दी गई है कि अब आप मात्र पाँच से सात हजार रुपए के किराए में राजगीर गया और बोधगया के पर्यटन स्थलों का हेलीकॉप्टर से आनंद ले सकते हैं। दरअसल आप हेलीकॉप्टर से राजगीर, बोधगया और गया के प्रमुख पर्यटन स्थलों का एरियल व्यू ले सकते हैं, जिसमें राजगीर के कुंड, पहाड़, डैम और जंगल का, बोधगया के महात्मा बुद्ध की तपोस्थली महाबोधि मंदिर, अस्सी फुट बुद्ध मंदिर, विभिन्न बौद्ध मंदिर का और गया के विष्णुपद मंदिर, सीताकुंड, प्रेत शिला पहाड़ी, डुंगेश्वरी पहाड़, फल्गु नदी एवं अन्य पर्यटन स्थलों का एरियल व्यू ले सकते हैं। अगर हम इसके किराए की बात करें तो हेलीकॉप्टर पर आप पायलट साइड सीट के लिए आपको सात हजार रुपये चुकाने होंगे, वहीं विंडो सीट के लिए छह हजार और मिडिल सीट के लिए पाँच हजार रुपये देने होंगे। इसके अलावा शादी विवाह और प्री वेडिंग शूट के लिए भी हेलीकॉप्टर बुकिंग की सुविधाएं उपलब्ध करवाई गई हैं। मालूम हो कि बोधगया में नोट वन स्थित शॉप नंबर एक सौ छत्तीस कार्यालय में बुकिंग की सुविधा उपलब्ध है। वहीं यह सुविधा प्रतिदिन सुबह दस बजे से लेकर शाम के पाँच बजे तक एयरपोर्ट से उपलब्ध करवाई जाएंगी। इसके अलावा अगर आप ऑनलाइन बुकिंग करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको W W W dot fly Mahabodhi dot com पर विजिट करना होगा। पैकेज में खाना, गाइड सहित सारे खर्च शामिल होंगे। आपके बैंक अकाउंट में गलती से आए किसी और का पैसा तो करे ये काम। कई बार ऐसा होता है कि हमारे बैंक अकाउंट में किसी अनजान व्यक्ति का पैसा आ जाता है। ऐसे में हमारे सामने यह परेशानी सामने आ जाती है कि हम उस पैसे का इस्तेमाल करें या फिर ना करें। लेकिन बता दें कि जब आपके साथ ऐसा हो रहा है तो आपको सबसे पहले गलती की रिपोर्ट करने के लिए जितनी जल्दी हो सके अपने बैंक से संपर्क करें। फिर इसके बाद अकाउंट में जो पैसे और रेफरेंस नंबर, तारीख और जो पैसे आए हैं वह सभी डिटेल्स बैंक को दे दे, क्योंकि उनके पास इसके लिए पूरी व्यवस्था के लिए निर्धारित प्रोटोकॉल है, जिससे वह जिससे वह इसकी सही से जांच कर सकते हैं। बता दें कि अगर आप उस पैसे का इस्तेमाल कर लेते हैं तो हो सकता है बाद में आपको वह पैसे चुकाने पड़ जाए। ऐसे में आपके लिए बेहतर यही है कि उस पैसे को अपने अकाउंट में रहने दें और उसका इस्तेमाल ना करें। दरअसल अगर आपके अकाउंट मेंबर पैसे किसी गलत व्यक्ति द्वारा ट्रांसफर कर दिए जाते हैं और अगर आप उस पैसे को वापस नहीं करते तो आपका अकाउंट फ्रीज कर दिया जा सकता है। बिहारी बर्थडे स्पेशल में आज हम बात करेंगे Manoj Bhavuk के बारे में। Manoj Bhavuk का जन्म आज के ही दिन 1976 में हुआ था। ये भोजपुरी में लिखने वाले एक भारतीय कवि, अभिनेता, टेलीविजन प्रस्तोता और पटकथा लेखक हैं, जो भोजपुरी सिनेमा में सक्रिय हैं। उन्हें साहित्य में उत्कृष्ट योगदान की श्रेणी में फिल्म फेयर और फेमिना भोजपुरी आइकन्स द्वारा सम्मानित किया गया। उन्होंने कई पुरस्कृत पुस्तकें लिखी हैं। वह भोजपुरी भाषा और साहित्य को बढ़ावा देते हैं। भावुक जी टीवी के रियलिटी शो सारे गामा पा भोजपुरी के प्रोजेक्ट हेड रह चुके हैं। वह थिएटर अभिनय में डिप्लोमा धारक हैं और उन्होंने टीवी शो, फिल्मों और धारावाहिकों में अभिनय किया है। Manoj Bhavuk पहले व्यक्ति हैं जिन्होंने भोजपुरी सिनेमा के इतिहास पर गहन शोध और दस्तावेजीकरण किया है और विभिन्न पत्रिकाओं में प्रकाशित किया। उनकी किताब भोजपुरी सिनेमा के संसार हिंदी और भोजपुरी दोनों भाषाओं में प्रकाशित होने वाली है। उनके गजल संग्रह तस्वीर जिंदगी के, के लिए उन्हें 2006 में भारतीय भाषा परिषद पुरस्कार मिला। भावुक को 1 सितंबर 2018 में बर्मिंघम यूनाइटेड किंगडम में गीतांजलि बहुभाषी साहित्यिक सर्कल यूके द्वारा गीतांजलि साहित्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। बड़े वाहनों पर यह सिस्टम लगाना होगा जरूरी, नहीं तो रद्द हो जाएंगे परमिट। सार्वजनिक परिवहन की गाड़ियों में व्हीकल लोकेशन ट्रैकिंग डिवाइस और इमरजेंसी बटन लगाने का निर्णय निर्भया फ्रेमवर्क के तहत परिवहन विभाग द्वारा लिया गया है, लेकिन महज दो हज़ार सात सौ पैंसठ गाड़ियों में ही ये बटन अब तक लग पाए हैं। इसके अलावा जिन भी गाड़ियों में ये सिस्टम नहीं लगाए गए थे उनमें से अब तक तिरानवे बसों का परमिट रोक दिया गया है। इन वाहनों की धरपकड़ एक जनवरी से ही शुरू की गई है। इसे लेकर कई बड़े वाहन और ट्रक सड़कों पर नजर नहीं आ रहे हैं। साथ ही जिन गाड़ियों में ये सिस्टम नहीं लगे उनके प्रदूषण प्रमाण पत्र और registration बनाने पर परिवहन विभाग द्वारा रोक लगा दिया गया है। यदि कोई प्रदूषण सेंटर इन गाड़ियों को प्रमाण पत्र देते हैं तो उन पर भी कार्रवाई करने की बात सामने आई है। मनोज वाजपेयी के सिक्स पैक को देकर अनुराग कश्यप का बयान। बिहार के लाल और बॉलीवुड के जाने माने अभिनेताओं में से एक मनोज वाजपेयी के द्वारा 2024 का आगाज बड़े ही शानदार तरीके से किया गया है। दरअसल उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पेज पर एक शर्टलेस फोटो पोस्ट की है जिसमें वह अपने सिक्स एप्स दिखा रहे हैं। वहीं इस फोटो को शेयर करते हुए उन्होंने कैप्शन में लिखा कि new year new मी, देखो डिलीशियस सूप का मेरे पे असर, एकदम किलर लुक है ना। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जल्द ही नेटफ्लिक्स पर उनकी अगली सीरीज रिलीज होने वाली है जिसका नाम किलर सूप है। वहीं मनोज वाजपेयी के इस पोस्ट पर अनुराग कश्यप के द्वारा भी अपनी प्रतिक्रिया दी गई है। उन्होंने लिखा छुपा रुस्तम। इसके साथ ही सुनील ग्रोवर के साथ उनके पोस्ट पर लिखा गया कि आग लगा दी आपने इंटरनेट पर। मालूम हो कि मनोज वाजपेयी के पोस्ट पर एक यूजर के द्वारा लिखा गया कि अब तक ये ऐप्स कहाँ छुपाए हुए थे।
बीपीएससी अड़सठवीं का साक्षात्कार 8 जनवरी से। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जो बीपीएससी अड़सठवीं के साक्षात्कार में शामिल होने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा बीते दिन अड़सठवीं के साक्षात्कार की तारीख जारी कर दी गई है, जिसके तहत ये साक्षात्कार 8 जनवरी से शुरू होने वाले हैं, जो कि 14 जनवरी 2024 तक चलेंगे। बता दें कि साक्षात्कार में कुल आठ सौ सड़सठ परीक्षार्थियों को क्रमांक के अनुसार अलग अलग तिथि में आमंत्रित किया गया है। ऐसे में इससे जुड़ी पूर्ण जानकारी के लिए अभ्यर्थी आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध कराई गई जानकारी को देख सकते हैं। घूमने फिरने के हैं शौकीन तो ये टिप्स जरूर अपनाएं। हम में से कई लोग ऐसे हैं जिन्हें कार या बाइक से लॉन्ग ड्राइव करना बेहद ही पसंद है, लेकिन कई बार ट्रेन से जाना बोरियत भरा हो सकता है, खासकर तब जब अकेले यात्रा पर निकल रहे हों। लेकिन यदि आपको अपनी यात्रा मजेदार और आरामदायक बनानी है तो, तो चलिए आज हम आपको कुछ टिप्स बताते हैं। यदि आप किसी लंबी यात्रा पर निकल रहे हैं तो कोशिश करें कि आप अकेले ना जा रहे हों। यदि अकेले जाना पड़े तो उस वक्त अपने फोन में कोई भी मजेदार फिल्म जरूर डाउनलोड कर लें ताकि आप बोर होने से बच सकें। ट्रेन से यात्रा के दौरान ध्यान रखें कि जब भी आप सीट बुक कर रहे हैं तो वो लोअर बर्थ की ही हो, ताकि विंडो सीट से बाहर के नज़ारे देखने के साथ ही लोगों से थोड़ी बहुत बातचीत भी हो सके। यदि साथ में कुछ पसंदीदा किताबें हैं तब और भी यात्रा करना मजेदार हो जाएगा। इसके अलावा आप अपने पास कुछ पैक्ड फूड या स्नैक्स भी रख सकते हैं। बिहार के कई भागों में घने कोहरे छाए रहने की संभावना। बिहार में मौसम ने एक बार फिर से करवट ले ली है। सुबह और शाम में लोगों को काफी ठंड का एहसास हो रहा है। हालांकि बीते दिन राज्य के कुछ स्थानों पर दोपहर में हल्की सी धूप निकली है। बता दें कि मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक 2 से 4 जनवरी तक दक्षिण पश्चिम बिहार के कुछ जिलों में व दक्षिण मध्य बिहार के कुछ जिलों में एक दो स्थानों पर बारिश होने की संभावना जताई गई है। वहीं आईएमडी बिहार के द्वारा जारी किए गए पूर्वानुमान के अनुसार आज यानी कि 2 जनवरी को राज्य के पश्चिमी और दक्षिण मध्य भागों में एक या दो स्थानों पर घना कोहरा छाए रहने की संभावना जताई गई है। दूसरी ओर राज्य के पूर्वी और उत्तर मध्य भागों में अधिकांश स्थानों में हल्के से मध्यम स्तर का कोहरा छाए रहने की संभावना जताई गई है। वहीं अगर कल यानी कि 3 जनवरी की बात करें तो राज्य के पश्चिमी और उत्तर मध्य भागों में एक या दो स्थानों में घना कोहरा छाए रहने की संभावना है और राज्य के पूर्वी और दक्षिण मध्य भागों में अधिकांश स्थानों में हल्के से मध्यम स्तर का कोहरा छाए रहने की संभावना जताई गई है। महिला पर डंडे बरसाने वाला थानाध्यक्ष पर हुई कार्रवाई। महिला पर लाठी बरसाने वाले थानाध्यक्ष का एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा। दरअसल यह वीडियो बिहार के sitamarhi जिले के अंतर्गत सुरसंड थानाध्यक्ष राजकिशोर सिंह का है। राजकिशोर सिंह इस वीडियो में एक महिला पर बड़े ही बेरहमी के साथ लाठी बरसाते साफ नजर आ रहे हैं, जिसके बाद इनकी खूब निंदा भी हो रही। वीडियो वायरल होते ही मामले ने तूल पकड़ लिया और बीजेपी नेताओं द्वारा अब पुलिस प्रशासन के रवैये पर सवाल खड़े किए जा रहे हैं। हालांकि फिलहाल थानाध्यक्ष पर सख्त कार्रवाई करते हुए उन्हें पद से हटाया गया है। साथ ही इस मामले में एसडीपीओ को जांच करने के आदेश दिए गए हैं।
नए साल पर अपने पैतृक गांव पहुंचे सीएम नीतीश। बीते दिन नए साल के मौके पर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सुबह सुबह अपने पैतृक गांव कल्याण बेघा पहुंचे, जहां उन्होंने अपनी मां की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया और उन्हें श्रद्धांजलि देकर नए साल की शुरुआत की। दरअसल बीते दिन यानी कि 1 जनवरी को उनकी माता की पुण्यतिथि थी। वहीं बताया जा रहा कि इस दौरान सीएम के पुराने और खास दोस्त भी उनके साथ मौजूद रहे। इस दौरान सीएम नीतीश के द्वारा अपने गांव के लोगों को नए साल की बधाई दी गई और साथ ही उन्होंने लोगों की समस्याएं भी सुनी। बता दें कि सीएम नीतीश के आगमन को लेकर कल्याण बेघा में सुरक्षा की पूरी व्यवस्था की गई थी। पोस्टरबाजी पर भाजपा ने लालू प्रसाद यादव और तेज प्रताप को दिखाया आईना। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा बीते दिन राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के घर के बाहर लगे पोस्टर को लेकर मीडिया से बातचीत करते हुए उन पर निशाना साधते हुए कहा गया है कि जिसको जो गुलामी करनी है कर दीजिए। जिस पार्टी का होर्डिंग पोस्टर है उसमें एक राजा है, एक रानी है, कई राजकुमार है और कई राजकुमारी है। पहले उनको अपनी पार्टी की हैसियत समझनी चाहिए और फिर दूसरे की बात करनी चाहिए। इसके साथ ही उन्होंने लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव के दीपोत्सव मनाने को लेकर दिए गए बयान की इंडिया गठबंधन का झंडा केंद्र में लहराएगा तब राम राज्य आएगा पर भी अपनी प्रतिक्रिया दी गई। उन्होंने कहा कि अभी बीस साल इंतजार करना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि बिहार में बालू माफिया, शराब माफिया और जमीन माफिया गुंडा राज स्थापित हो गया है। इससे मुक्ति दिलाने के लिए मैं बिहार की जनता से आग्रह करूंगा कि एक बार भाजपा को जनमत देने का काम कीजिए, अपराधी बिहार छोड़ देगा, इसकी गारंटी देते हैं। इंडिया गठबंधन को बनाने में सीएम नीतीश के रोल पर कांग्रेस का बयान। कांग्रेस विधायक दल के नेता शकील अहमद खान के द्वारा बीते दिन इंडिया गठबंधन को बनाने में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के रोल को महत्वपूर्ण बताया गया है। उन्होंने कहा कि इंडिया गठबंधन को बनाने में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी का रोल महत्वपूर्ण है। उन्होंने भाजपा को एहसास कराया है कि केंद्र में उनकी गलत रवैये की सरकार है। इंडिया गठबंधन की शुरुआत नीतीश कुमार जी ने कराया, यह हम लोग मानते हैं। नीतीश कुमार जी सर्वमान्य हैं। किसी भी पार्टी के कार्यकर्ता चाहते हैं कि उनके नेतृत्व शीर्ष स्थान पर हो। इसके साथ ही उन्होंने लोकसभा चुनाव के लिए इंडिया गठबंधन की तैयारी में हो रही देरी के मामले पर कहा कि ऐसा नहीं है, देरी नहीं हुई है, तैयारी चल रही है। फतेह बहादुर सिंह द्वारा विवादित पोस्टर को लेकर हुई फजीहत के बाद आरजेडी की सफाई। डेहरी के आरजेडी विधायक फतेह बहादुर सिंह द्वारा मंदिरों को लेकर राबड़ी आवास के बाहर लगाए गए विवादित पोस्टर को लेकर आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के निर्देश पर राज्यसभा सांसद मनोज झा के द्वारा पार्टी की तरफ से अपनी सफाई दी गई है। उन्होंने कहा है कि बीते एक हफ्ते से पूरे देश में सिर्फ महागठबंधन की सरकार गिराई जा रही थी, लेकिन इन सब पर सीएम नीतीश और तेजस्वी यादव ने विराम लगाया है। आज सुबह से राजद विधायक को लेकर खबरें चल रही थी। राजद हर जाति के प्रति सम्मान करती रही है। सावित्रीबाई फूले ने जो मंदिर के संदर्भ में कहा, उनके विचारों को लेकर डेहरी विधायक ने कहा है कि उस बयान को मंदिर से जोड़ा गया। हम धर्म को दिल में रखते हैं। वंचित शोषित से आने वाले विधायक सावित्रीबाई फूले के विचारों को उद्धृत किया था, वहीं से दूसरे मुद्दे से ना जोड़ा जाए। जदयू नेता हमारी बात सुने और वह सावित्रीबाई फूले के विचारों को देखे। दरअसल इस पोस्टर को लेकर विवाद इतना बढ़ गया था कि राजद कार्यकर्ता और विधायक फतेहपुर बहादुर के समर्थक राबड़ी आवास के बाहर आपस में भिड़ गए थे और डेहरी विधायक के बयानों को लेकर हंगामा किया।
साउथ अफ्रीका के खिलाफ दूसरे टेस्ट से पहले केपटाउन पहुंची टीम इंडिया। तीन जनवरी से भारत और साउथ अफ्रीका के खिलाफ केपटाउन में सीरीज का दूसरा टेस्ट मैच खेला जाने वाला है। ऐसे में इस मैच को लेकर टीम इंडिया नए साल की सुबह केपटाउन पहुंच चुकी है, जिसकी वीडियो बीसीसीआई के द्वारा सोशल मीडिया पर शेयर की गई है। वीडियो में केपटाउन का हवाई जहाज से कुछ नजारा दिखाया गया है और इसके साथ ही भारतीय खिलाड़ियों की एक झलक भी दिखाई गई है। इस वीडियो में जसप्रीत बुमराह, शुभमन गिल और रविंद्र जडेजा भी नजर आ रहे हैं। वहीं मोहम्मद सिराज के द्वारा सभी को नए साल की बधाई दी गई और कहा गया कि नए साल में एंजॉय करें, तीन जनवरी को आपसे मिलते हैं। मालूम हो कि यह मैच तीन जनवरी से सात जनवरी तक खेले जाएंगे। आपकी जन, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि टीम इंडिया को सीरीज के पहले मैच में दक्षिण अफ्रीका से बत्तीस रन से हार का सामना करना पड़ा था। ऐसे में सीरीज के इस दूसरे मैच में भारत जीत हासिल कर सीरीज को बराबरी पर खत्म करना चाहे। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। ब्रिटिश सैनिकों ने भारत के कलकत्ता शहर पर सत्रह सौ सत्तावन में कब्जा किया था। रामकृष्ण के आदेश के बाद अठारह सौ निन्यानवे में साधु कोलकाता स्थित बेलूर मठ में रहने लगे। पद्म विभूषण पुरस्कार की स्थापना दो जनवरी उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। भारत रत्न पुरस्कार दो जनवरी उन्नीस सौ चौवन को प्रारंभ किया गया था। तिरुवनंतपुरम हवाई अड्डे को उन्नीस सौ इक्यानवे में अंतर्राष्ट्रीय स्तर का बनाया गया था। केरल के प्रसिद्ध समाज सुधारक मंतू पद्मनाभन का जन्म उन्नीस अठारह सौ अठहत्तर में हुआ था। हिंदी साहित्य के प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक, कथाकार और उपन्यासकार जैनेन्द्र कुमार का जन्म उन्नीस सौ पाँच में हुआ था। प्रसिद्ध भारतीय उद्यमी थे जिनका भारत के दुग्ध उद्योग में योगदान डी एन खुरुदे का जन्म उन्नीस सौ छह में हुआ था। भारतीय अमेरिकी गणितज्ञ एस आर श्रीनिवास वर्धनन का जन्म उन्नीस सौ चालीस में हुआ था। प्रसिद्ध तैराक बुला चौधरी का जन्म उन्नीस सौ सत्तर में हुआ था। प्रसिद्ध महिला स्वतंत्रता सेनानी तथा समाज सुधारक डॉक्टर राधाबाई की दो जनवरी उन्नीस सौ पचास को मृत्यु हो गई थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रमुख नेता तथा आधुनिक उड़ीसा के निर्माताओं में से एक हरे कृष्ण मेहताब की दो जनवरी उन्नीस सौ सतासी को मृत्यु हुई थी। प्रसिद्ध मार्क्सवादी नाटककार, कलाकार, निर्देशक एवं गीतकार सफदर हाशमी की दो जनवरी उन्नीस सौ नवासी को मृत्यु हुई थी। गुजराती साहित्यकार राजेंद्र शाह की दो जनवरी दो हज़ार दस को मृत्यु हुई थी। प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी एवं पूर्व लोकसभा अध्यक्ष बलीराम भगत की दो जनवरी दो हज़ार ग्यारह को मृत्यु हुई थी। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे पीएम मुद्रा योजना के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती हैं, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। आज हम बात करेंगे पीएम मुद्रा योजना के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि एक हैशटैग फर्जी अनुमोदन पत्र में दो हजार सौ रुपए के भुगतान पर पीएम मुद्रा योजना के तहत पांच लाख रुपए का ऋण देने का दावा किया गया है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने यह पत्र जारी किया है। तो आपको बता दें कि पुनर्वित्त एजेंसी मुद्रा सीधे सूक्ष्म उद्यमियों या व्यक्तियों को ऋण नहीं देती है। नए साल के पहले दिन बाजार में सेंसेक्स इकतीस अंक के चढ़ा, निफ्टी इक्कीस हजार सात सौ पचास के नीचे। बीते दिन यानी कि नए साल के पहले दिन शेयर बाजार नए रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुंचने के बाद सपाट बंद हुआ है। बता दें कि बीते दिन कारोबारी सेशन के बाद सेंसेक्स इकतीस दशमलव छह आठ यानी कि शून्य दशमलव शून्य चार प्रतिशत अंकों की भारत के साथ बहत्तर हजार दो सौ इकहत्तर दशमलव नौ चार के स्तर पर बंद हुआ है। वहीं वहीं दूसरी तरफ निफ्टी दस दशमलव पाँच शून्य यानी कि शून्य दशमलव शून्य पाँच प्रतिशत अंकों की मजबूती के साथ इक्कीस हजार सात सौ इकतालीस दशमलव नौ शून्य के लेवल पर बंद हुई है। बता दें कि बीते दिन मार्केट में सबसे ज्यादा खरीदार पीएसयू, बैंकिंग और मीडिया सेक्टर के शेयरों में दिखी। बता दें कि सोमवार को कारोबारी स्टेशन के दौरान सेंसेक्स बहत्तर हजार पाँच सौ और निफ्टी इक्कीस हजार आठ सौ तीस के स्तर तक पहुंचा। इंस्टाग्राम स्टोरी को ऐसे बनाए क्रिएटिव। इंस्टाग्राम स्टोरी को और ज़्यादा क्रिएटिव बनाने के लिए मेटा ने एक नया फीचर ऐप में जोड़ा है। हालांकि अभी ये सभी यूजर्स को नहीं मिलेंगे। इंस्टाग्राम ने एक नया फीचर ऐप में जोड़ा है जिसे बैकड्रॉप नाम दिया गया है। इसकी मदद से आप अपनी इंस्टा स्टोरी को और ज़्यादा क्रिएटिव बना सकते हैं। इस फीचर की मदद से आप अपनी इंस्टाग्राम स्टोरी में एआई बैकग्राउंड को सेट कर सकते हैं। नया फीचर मिलने के बाद जब आप कोई फोटो स्टोरी में सेट करने के लिए शेयर करेंगे तो आपको टॉप में एक नया ऑप्शन मिलेगा, जहां से आप स्टोरी का बैकग्राउंड बदल पाएंगे। आप एआई की मदद से अपने पसंद का कोई भी बैकग्राउंड चुन सकते हैं। प्रॉम्प्ट देने के बाद आपके सामने कई सारे ऑप्शन आएंगे, जिसमें से आपको एक ऑप्शन को चुनना होगा। इस फीचर को यूज करना बेहद आसान है और इससे आपके फॉलोअर्स भी बढ़ेंगे। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar Police दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, हाल ही में 22 दिसंबर 2023 को पूरे भारतवर्ष में कौन सा दिवस मनाया गया है? ऑप्शन ए है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, ऑप्शन बी है राष्ट्रीय गणित दिवस, ऑप्शन सी है राष्ट्रीय हिंदी दिवस, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है राष्ट्रीय गणित दिवस। हाल ही में भारतीय मजदूरों के अधिकारों की सुरक्षा के लिए एनएसडीसी और कौन से देश ने समझौता किया है? ऑप्शन ए है सऊदी अरब, ऑप्शन बी है Singapore, option C America, option D है कुवैत। इसका सही उत्तर है सऊदी अरब। हाल ही में एक साल में 100 मिलियन यात्रियों को ले जाने वाली कौन पहली भारतीय एयरलाइन एयरलाइंस बनी है? ऑप्शन ए है जेट एयरवेज, ऑप्शन बी है स्पाइस जेट, ऑप्शन सी है इंडियन एयरलाइन, ऑप्शन डी है इंडिगो एयरलाइंस। इसका सही उत्तर है इंडिगो एयरलाइन। बिहार पंचायत समिति और जिला परिषद अधिनियम कब लागू हुआ था? ऑप्शन ए है उन्नीस सौ इकसठ में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ बहत्तर में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ चौरासी में, ऑप्शन डी उन्नीस सौ बिरानवे में। इसका सही उत्तर है उन्नीस सौ इकसठ में। कौन सी नदी बिहार में गंगा में मिल जाती है? ऑप्शन ए है घाघरा, ऑप्शन बी है सोन, ऑप्शन सी है गंडक, ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी।
इसका सही उत्तर है उपरोक्त सभी। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है मोहम्मद इरफान, विपिन कुमार, अरसद अंसारी, गोनर शर्मा, राजीव कुमार, राजकिशोर महतो, नीतीश कुमार, युवराज, निरंजन सिंह, कृष्णा पासवान, कुमारी सरिता, पवन कुमार, अतीक खान, चंदन कुमार, वेद प्रकाश सिंह, सचिन कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपकी तरफ ठंड की स्थिति कैसी है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।